असलाम अलेकुम वेलकम टू अधर वीडियो और मैं हूँ अलीजबसन तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करें मेरा मकसद था दूसरी वीडियो में यह बनाता के वर्डप्रेस में डिफरेंस बतानता वर्डप्रेस जो .org और .com है लेकिन उसको डिफरेंस को जानने के लिए आ आपकी इंफरमेशन के लिए आपको बताता चलों के जो डूमेन है ना आप कोई भी वेबसाइट खोलें फॉर एक्जामपल यह यूट्यूब.com इन सिंपल वर्ड हम इसको डूमेन कहते हैं मतलब वेबसाइट का जो नाम होता है उसे हम डूमेन कहते हैं अब यह नाम असल जब हमारा कंप्यूटर इंटरनेट से कुनेक्ट होता है तो हर कंप्यूटर को एक IP अडरेस मिलता है पबलिक अब जैसे आप फून नमबर खरीदते हैं तो आपको एक नमबर मिल जाता है अब जितने भी दुनिया में लोग हैं उन्हें कंप्यूटर जो यूज करते हैं उ फून नमबर के साथ सेव कर दूंगा ये नम लिख के और इसी तरह इंटरनेट पे हर एक को नमबर मिला हुए IP अड्रेस तो उसको याद रखने के लिए हम उसके उपर एक नम लगा देते हैं यूट्यूब हो गया गूगल हो गया ये सारा नम हाँ लेकिन ये नम यूनीक ह लेकिन होस्टिंग क्या चीज है वैल होस्टिंग इन सिंपल वर्ड वो जगह जहां पर अपना डेटा सेव करते हैं फॉर इक्जैंपल अगर आप के पास एक पोर्टेबल हार्ड ड्राइव है तो वह आपकी होस्टिंग है क्योंकि वहां आप अपनी फाइल होस्ट कर रहे के होस्टिंग पड़ी होती है एक जगह पे ऑनलाइन सर्वर के उपर सर्वर एक नॉर्मल सीप्यू को आप कह सकते हैं एक कंप्यूटर के उपर होस्टिंग कोई भी डेटा आप रखें उसके अंदर एक सोफ्ट्वेर कर दें जिसको आप सर्वर कहेंगे असल में सर्वर ए अब भी आपको चाहिए होगा आप अपना IP address in simple word domain का नाम लिखेंगे और वो जो data आपने उस computer में लिख है आपको show हो जाएगा for example ये namecheap slash hosting अब ये page HTML, CSS, JavaScript जैसे भी जिस भी तरीके से बना हुआ है ये उस hosting में पढ़ा हुआ है इनके computer में मैंने ये चीज लिखी है तो वहाँ से उसने मुझे उनके computer से ये सारा data दिखा दिया है तो ये एक main difference है hosting और domain में domain हम नाम को कहते है hosting जहां पर हमने वो data रखा होता है उसको कहते है तो इस channel को ज़रूर subscribe करें मैं आपको अगले वीडियो में difference बताऊंगा wordpress.org और .com में क्या difference होता है